दोस्तों नमस्कार स्वागत करते हैं एक नई वीडियो में दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसरम कार्ट के बारे में दोस्तों इसरम कार्ट से एक नई अपडेट निकल करा रही है अगर आप इसरम कार्ट को गलती से बनवा लिया है या आप बना लिया ह है तो आप घर बैठे अपने मोबाल या लैप्टाप से बिल्कुल आसाने से डिलेट कर सकते हैं आपको कैसे डिलेट करना है मैं आपको फूल प्रोसेस करके दिखाने बारा हूं तो चलिए सुरु करते हैं देखियो स्थों हमागया अपने लैपटाप इसक्रीन पर यहाँ प पर आपको क्लिक कर देना है इसमें आपको आधार में जो लिंक है जो आप इस रमकार्ट बनवाते समय आप मोबाइल नंबर दिये थे वह आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर फिल कर देना है और इसमें आपको कर देना है देखिए इसमें आपको नो कर देना है और आपको सें समें के बाद आपको जहां पर कैपचा ही करना जाता है कना सामने अगला इंटर्फेस और वर पोर्ट फोटरल तो अफटेट प्रॉटब अडौंब लूद लूद काट फ्लिची आपको इस प्रिक कर देना है आप से इप को वही मोबाइल नंबर फिल कर देना है उसके बाद सेंड ओटीपी पर किलिप कर देना है उसके बाद फिर से आपको आधार नंबर फिल कर देना है और देखिए जो यहां पर आपको ओटीपी पर टिक कर देना है उसके बाद आपको यहां पर कैपचा फिल कर देना है उसके आपको Submit कर देना है जो आपके आधार नंबर में मुवाइल नंबर लिंक है उसके एक OTP जाएगा आपको यहां पर OTP फिल कर देना है उसके बाद आपको को अपडेट करना यह तो आप इसमेख कर देंगे देकीए तो अगर आपको देखिए सो यहाँ पर मद रिमूब आधार अगर इसमेख कर देते हैं तो इसके बाद हेस्तों यहाँ पसक्तु आप इस्रम रिवोग माई आधार कंसेट घू अरली मैं इसरम काट का हिस्टा नहीं बनना चाहता वाले दी गई मेरी जानकारी सहमती को निरस्त करें अपडेट इक वाई से इन्फार्वेंसर पर आप किलिक करेंगे तो यहां से आपका इसरम काट अपडेट हो जाएगा और अगर आप इस पर किये हुए हैं तो आपका यहां से रिमोग हो जाएगा तो दोस्तों आप यहां से बिल्कुल आसानी से घर बैटे अपने मोबाइल से अपना इसरम काट को डिलेट कर सकते हैं आपको अभी यहां से आगे नहीं बढ़ रहा है आपको जैसे यह अपडेट में तब तब के लिए गुलबाइ